अब देखना यह है कि हमें अपने कौम की इज्जत को बचाना है, अपने घर की महिलाओं की इज्जत को बचाना है। जब आप खुद वहाँ सरेंडर कर देंगे जाकर तो पुलिस क्यों आएगी आपके घर भाई, बताइए मुझे। जब आपने खुद ही सरेंडर कर दिया वहाँ जाकर तो पुलिस क्यों आएगी? जब पुलिस नहीं आएगी तो आपके घर कौन है तोड़ फोड़ करने वाला, कौन है आपकी महिलाओं के साथ अत्याचार करने वाला, कौन है उनके साथ मारपीट करने वाला, कौन आपके घर में बाइकों को तोड़ेगा, कौन आपके घर में सामान को तोड़ेगा। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। जैसा कि हम जानते हैं कि जो लोग अपराधी होते हैं उनके घर अक्सर पुलिस की धरपकड़ चलती है, रेड पड़ती है, बहुत बड़ी संख्या में पुलिस इकट्ठी होकर वहाँ जाती है। अब हमको ये समझना चाहिए कि जब पुलिस वहाँ जा रही है आखिर वो जा क्यों रही है? क्योंकि आप अपराधी हैं इसलिए वो जा रही है। तो भाई हमको ये समझना चाहिए कि जब पुलिस हमारे पास आ रही है, हमारे घर आ रही है, हमको पकड़ रही है, वो हमारे घर पर वो तोड़ फोड़ कर रही है, हमारे घर की महिलाओं के साथ वो अत्याचार कर रही है, आखिर वो कर क्यों रही है? पुलिस आपके पास आ रही है क्योंकि आप अपराधी हैं, और ये भी जरूरी नहीं कि आप सौ प्रतिशत अपराधी हैं। हो सकता है कि आपके ऊपर फर्जी मुकदमा हो कोई, हो सकता है कि आपको किसी केस में फंसाया हो, या फिर हो सकता है कि आप वाकई में अपराधी हों। हमको इन चीज़ों को समझना पड़ेगा, चाहे हालात कुछ भी हो, चाहे आप फंसाए गए हों, चाहे आप वाकई में अपराधी हों, चाहे आपको किसी गलत तरीके से पुलिस टारगेट कर रही हो, शर्त यह है कि आप पर केस है, मुकदमा है, आपके वारंट हैं, या फिर आप पर किसी प्रकार का फरार हैं आप किसी अपराध में, तो जो भी हालात हों, लेकिन हम अपराधी हैं, मुजरिम हैं। अब जब हमको ये देखना चाहिए, सोचना चाहिए कि पुलिस जब हमारे घर आ रही है, हमारे साथ कितने अत्याचार हो रहे हैं। रोज़ाना खबरें आती हैं कि फला जगह पर ये इस तरह से रेड पड़ी है, वहाँ पर पुलिस ने तोड़ फोड़ की है। अब हम लोग क्या है कि पुलिस को जिम्मेदार ठहराते हैं। देखिए, पुलिस का काम है ड्यूटी करना, अपराधियों को पकड़ना, अपराधों को ख़त्म करना। ये बात अलग है कि आज जितनी अधिक संख्या में पुलिस तैनात होती है, जितने थाने चौकी अधिक होते हैं, उतने ही ज़्यादा अपराध बढ़ते हैं, उतने ज़्यादा भ्रष्टाचार होते हैं। ये बात एक अलग है, लेकिन फिर भी हम आम नागरिक होने के नाते हमें फ़र्ज, हमारा फ़र्ज होता है कि हमें पुलिस का सहयोग करना चाहिए, पुलिस के पास हमें जाना चाहिए। आप जैसे जानते हैं ना कि जिस प्रकार से पुलिस हमारे पास आते हैं तो हम जैसे भागते हैं ना, इसी प्रकार से अगर हम पुलिस के पास जाएंगे तो पुलिस हमसे भागेगी, ये बात कन्फर्म है। वही इंसान हम हैं और वही इंसान वो हैं। जब हमारे पास पुलिस आती है तो हम पुलिस से भागते हैं, अगर हम पुलिस के पास आगे से चलकर जाएंगे तो पुलिस हमसे भागेगी, ना कि हमको वो खाएगी। ठीक है। दूसरी चीज़ यह है, अगर हम ये चीज़ समझ जाएं कि भाई पुलिस जब हमारे घर पर आ रही है तो हमारे साथ कितने अत्याचार हो रहे हैं। आप देखिए, महिलाओं के साथ मारपीट होती है, आपके घर में तोड़फोड़ होती है, आखिर क्यों? कौन है इसके लिए जिम्मेदार? आपके सर पुलिस प्रशासन है, पुलिस प्रशासन इस प्रकार से कार्रवाई नहीं कर सकता, केवल अपराधी को पकड़ेगा।
बिल्कुल आपकी बात सही है, पुलिस प्रशासन नहीं कर सकता ऐसे उसको, लेकिन आपके पास क्या है? वो कर रहा है ना, वो तो कर रहा है, आपके पास क्या रास्ता है उसका? आपके पास केवल एक ही रास्ता है, आप ना तो उसका विरोध कर सकते हैं, आपके पास केवल एक रास्ता है, वो आपको मानना पड़ेगा। वो रास्ता क्या है आपको ध्यान से सुनना पड़ेगा। वो आपको अपनी बहनों से, अपनी माताओं से, अपनी बीवी से, अपने बच्चों से, अगर वाकई में आप उनकी इज्जत रखना चाहते हैं, आप अपनी समाज में इज्जत रखना चाहते हैं, तो आपको खुद को सरेंडर होना पड़ेगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप थाने में सरेंडर होइए, आप पुलिस कस्टडी में जाइए सीधा, नहीं, आपके लिए कोर्ट है, आप कोर्ट के दरवाजे खटखटाइए। अगर आप अपराधी हैं तो आप बोल दीजिए साहब ठीक है, मैं इस केस में अपराधी हूँ और मैं आपके सामने हाजिर हूँ कोर्ट के सामने, जैसा कोर्ट उचित लगे मुझे सजा दे, मैं सजा भुगतने के लिए भुगतने के लिए तैयार हूँ। यदि आप अपराधी नहीं हैं तो भी आप उसमें अपील कीजिए। इससे आप देख रहे हैं, मैं रोजाना देखता हूँ, अखबारों में देखता हूँ, खबरों में देखता हूँ, लंबे लंबे दाढ़ी के हमारे लोग जो लोग होते हैं बेचारे, और उनको पुलिस पकड़कर सोशल मीडिया पर डालती है, न्यूज़ों में डालती है कि फला अपराधी को पकड़ा, अब उसकी एज पचास पचपन वर्ष है। क्या आपको अपनी इज्जत का इतना भी ख्याल नहीं है कि जब आप पकड़े जाते हो, आप रेड के माध्यम से पकड़े जाते हो, आपकी कितनी बदनामी होती है, कितनी बेइज्जती होती है? क्या आपको अपनी इज्जत का जरा भी ख्याल नहीं है? आप क्यों पुलिस से भाग रहे हो भाई? आप इतने बड़े नहीं हुए हो जो पुलिस आप पुलिस से आप भाग जाओगे। कितने भी भाग लो आप, जितने भागोगे उतने बड़े अपराधी बनोगे आप, ये फैक्ट मान लो आप। जितने भागोगे जितने भागोगे उतने ही बड़े आप अपराधी साबित होंगे। इससे अच्छा यह है कि आप अपनी इज्जत को बचाओ, आप अपनी कम से कम अपनी कौम की इज्जत की इज्जत को बचाओ। अधिकांश यही होता है हमारे जो, मैं कहता हूँ कि मेरे पास शब्द नहीं है, कितना दुख होता है जब हमको, जब ये लोग लंबे लंबे दाढ़ियों वाले भी होते हैं उनमें कुछ, और छोटे मोटे मुकदमों में होती है होते हैं, लेकिन पुलिस तो उन पर भी कार्रवाई करती है और पुलिस तो करेगी भाई, पुलिस का काम है अपराधियों को पकड़ना। फिर हम लोग उनसे क्यों भाग क्यों रहे हैं? हम अपनी इज्जत को क्यों नहीं देखते हैं? हम रोने लगते लग जाते हैं कि हमारे जब हमारे घर पर रेड पड़ती है कि पुलिस ने ये कर दिया वो कर दिया। अरे भाई करेगी वो, वो करेगी और आप कुछ नहीं कर सकते। क्या कर लोगे आप? शादीबास में आपने देखा पुलिस ने क्या काम किया, कामा कामा विधानसभा के शादीबास गांव में पुलिस ने क्या किया और एफआईआर में क्या नोट किया? आप ही को पीटा, आप ही की महिलाओं के साथ अत्याचार किया, आप ही के घर पर तोड़फोड़ की और आप पर ही मुकदमा कर दिया। अब आप इसको कैसे साबित करोगे कि हम हमने पुलिस के साथ तोड़फोड़ नहीं की? उन्होंने कर दी, उन्होंने पुलिस ने आपके साथ तोड़फोड़ की है, आपके घर में तोड़फोड़ की है और पुलिस ने बोल दिया कि हमारी गाड़ी के साथ तोड़फोड़ की है। कितने ऐसे मुकदमे आते हैं? जुनैद नासिर हत्याकांड में जब जाबिर की गिरफ्तारी हुई थी तब क्या हुआ था? पचपन लोगों को गिरफ्तार किया गया था, पचपन लोग उसमें नामजद थे एफआईआर में, गिरफ्तार जाबिर किया गया था, लेकिन पचपन लोग थे। कर लो आप कितने भागते हो, जितना आप भागोगे उतने ही पछताओगे।
अगर आप बेगुनाह हो तो भी आपको बेगुनाही कोर्ट में साबित करनी पड़ेगी, अगर आप गुनाहगार हो तो भी आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा। इसलिए जब आप ये सोचिए कि जब पुलिस आपको पकड़ कर लेकर जाएगी, आपके मीडिया में आपकी फोटो आएगी, ठीक है, आप अपनी कम से कम दाढ़ी, अपनी जो दाढ़ी है इसका हमें हमें शर्म आती है कि यार ये देखो ये हमारे हमारे लोग हैं और इस तरह से इनके साथ पुलिस ने पकड़ा है। कर क्या सकते हैं, क्योंकि आप अपराधी हैं। अब हो सकता है कि आप अपराधी नहीं हो, लेकिन ऑप्शन तो कुछ नहीं है, आप सरकारी कागजों में तो आप अपराधी हो। तो भाई हमको इन चीज़ों को सोचना चाहिए, हमें अपने घर की इज्जत बचानी चाहिए। अरे आप पुलिस से नहीं भाग सकते, इतने बड़े हम हैं ही नहीं कि हम पुलिस से भाग जाएं। इसलिए सबसे जो अच्छा रास्ता है, जिनके खिलाफ एफआईआर दर्ज है, जो अपराधी साबित हो चुके हैं, वारंटी हैं, फरार हैं, उन अपराधियों को सरेंडर करना चाहिए कोर्ट में जाकर। कोर्ट में सरेंडर करें अपने आप को, और वहां पर अगर आप अपराधी नहीं हैं तो भी आप अपनी वहां बेगुनाही सब, सब साबित करें। अगर आप अपराधी नहीं हैं तो वो कोर्ट देखेगा, और कोर्ट भी इस चीज को मानेगा। जब आप अपराधी होते हुए भी आप कोर्ट में जाएंगे ना, तो कोर्ट भी इस चीज को मानेगा कि भाई खुद आप आदमी बंदा चल कर आया है, अपराध जो हुआ है किसी कारणवश हुआ है, गलती से हुआ है। कोर्ट भी समझता है इन चीजों को। लेकिन जब आपको पुलिस पकड़ कर ले जाकर जाती है, गिरवान पकड़ कर लेकर जाती है, हथकड़ी पहना कर लेकर जाती है, तो एक और आपके ऊपर अपराध लग जाता है कि पुलिस इतना बड़ा वारंटी या इतना बड़ा अपराधी फरार मुजरिम था जिसको पुलिस ने पकड़ा है, आपकी जमानत ही नहीं लगती कुछ दिनों तक। तो जब आप खुद चले गए तो वहां, लेकिन आप इन चीजों को नहीं सोचते हो, आप तो बहादुरी समझ रहे हो इन चीजों में, अपराधी होते हुए भी आप बहादुरी समझते हो। और ये जरूरी नहीं कि आप सौ प्रतिशत अपराधी हो, हो सकता है कि आप अपराधी नहीं हो, किसी मुकदमे में आपको फंसाया गया हो, लेकिन आप उसमें फंसाए गए हो, जितना आप उससे भाग रहे हो ना, उतने बड़े आप अपराधी बन रहे हो। इसलिए पुलिस का सहयोग करो, पुलिस से भागो मत। पुलिस भागने नहीं देगी, पुलिस इतनी कमजोर नहीं होती, इतनी लाचार नहीं होती जितना आप समझ रहे हो उसको। इससे जितना भागोगे उतना ही तोड़ेगी, उतना ही मारेगी, ध्यान रखो आप। अपराधी हो तो जितना आप इससे भागो, भागो कितना भागते हो, आप भाग रहे हो, आपके घर पर रेड डालेगी, वहां पर मारपीट करेगी ये, और ऊपर आ वहां से वापस आकर ले एफ I R दर्ज कर देगी कि हम वहां पर गए थे फला अपराधी को पकड़ने, वारंटी अपराधी था, फरार अपराधी था, और उसके परिवार वाले ने हम पर हम पर हाथापाई की, लाठीचार्ज किया हम पर, हमको मारा, हमको तोड़ा। लो भाई, एक एक अपराधी के चक्कर में आपको पूरा फैमिली अपराधी हो गई। अरे समझ लो इन चीजों को भाई, क्यों नहीं समझ रहे तुम लोग? हमेशा ऐसे ही रहोगे क्या? अरे तुमको तो शर्म नहीं आती, कम से कम इस कौम को तो शर्म आती है, हम लोगों को शर्म आती है, कौम के जिम्मेदार लोगों को शर्म आती है कि ये हो क्या रहा है, लेकिन तुम लोगों को शर्म नहीं आती। तुम लोग तो अपनी मैं में ठीक हो, दुख होता है जब आप लोगों के साथ इस तरह के अत्याचार होते हैं। आप अपराधी हो, आप, आपको गिरफ्तारी पर दुख नहीं होता। जब दुख होता है जब आपका फैमिली रोती है मीडिया के सामने आकर, हमारे साथ ये किया, हमारे साथ वो किया। क्यों नहीं करेंगे वो? करेंगे वो तो। क्यों किया तुम लोगों ने अपराध? क्यों भाग रहे फिर उससे? चलो आपने अपराध नहीं किया, मैं फिर बोल रहा हूँ आप सौ प्रतिशत अपराधी नहीं हो, आप अपराधी नहीं हो, आपको फंसाया गया हो सकता है, लेकिन फिर आपने कोर्ट में क्यों नहीं चैलेंज किया उसको? कब करोगे उसको? आप बाद में वकील करोगे, पहले नहीं कर सकते क्या? आप पहले भी तो वकील कर सकते हो ना। जब आपको गिरवान पकड़कर आपके घर पर तोड़ फोड़ कर कर आपकी महिलाओं को पीट कर आपके घर को तोड़कर जब पुलिस आपको गिरवान पकड़कर लेकर जाएगी, हथकड़ी डालकर कोर्ट में लेकर जाएगी, तब आप नहीं करोगे वकील? उससे पहले भी तो कर सकते हो ना। इंसानियत दिखाओ। मैं फिर बोल रहा हूँ, पुलिस का सहयोग करो, पुलिस की मदद करो, पुलिस से भागो मत। नहीं भागने देती पुलिस। कानून के लंबे हाथ होते हैं, कभी भाग ही नहीं सकते आप लोग उससे। इसलिए पुलिस का टाइम खर्च कर रहे हो, बर्बाद कर रहे हो आप लोग। देश के संसाधन, देश का पैसा खर्च कर रहे हो आप लोग। पुलिस जब आपके पास जाती है कितना खर्चा होता है आपको अंदाजा भी है? अगर मान लो दस गाड़ी भी जाती है तो कितना खर्चा होता है? दस गाड़ियों में जवान गए, सौ जवान गए, उनकी सैलरी को लगाइए, एक अपराधी को पकड़ने के लिए कितना खर्चा कर रहा है, हो रहा है? एक तो आप अपराधी हो, ऊपर से आप सरकारी खर्चे को भी आप, सरकारी पैसे को भी आप नष्ट कर रहे हो। तो इन चीज़ों को क्यों नहीं समझते हो आप लोग? पुलिस हमारी सुरक्षा के लिए बनी है और हमको ये साबित करना होगा कि हम अपराधी नहीं हैं, और अपराधी हैं हम खुद सरेंडर कर रहे हैं। पुलिस का काम केवल सुरक्षा करना है। वो सुरक्षा तभी कर पाएगी जब हम उसको चैन की नींद सोने देंगे, हम उसको चैन की सांस लेने देंगे। अन्यथा पुलिस जब हमारे घर, हमारे गांव में रोजाना मार धाड़ और इस तरह से पकड़ धकड़ करती रहेगी तो पुलिस की साइकोलॉजी बदल जाएगी, ये तो है ही ऐसे, है ही ये तो अपराधी। अब देख लो भाई, मैं आपसे फिर बता रहा हूं, आपके पास तरीका केवल एक है कि आप लोग कोर्ट में सरेंडर करो, वकील करो। भाई वकील तो आप बाद में करोगे, वकील करो, कोर्ट में सरेंडर करो अपने आप। और कोर्ट में सरेंडर कर कर आप अगर बेगुनाह नहीं है, बेगुनाह हैं तो ठीक है, उसके खिलाफ आप केस लड़ो। अगर आप गुनाहगार हैं नहीं हैं, अगर आप गुनाहगार नहीं हैं तो उसके लिए भी केस लड़ो। कोर्ट ऐसा कोई संस्था नहीं है कि आपको जबरदस्ती सलाह को पीछे डाल देगी, नहीं। आप खुद जब वहां पर अपने आप को हाजिर करोगे ना, तो कोर्ट भी समझता है इन चीज़ों को कि कहीं ना कहीं कोई मजबूरी रही होंगी, और शायद आपकी कोर्ट मदद ही करेगा, पुलिस भी आपकी मदद करेगी। क्यों करेगी पुलिस मदद? क्योंकि आप सीधे चले गए, पुलिस को आपने परेशान नहीं किया। जब आपको पुलिस परेशान करती है ना, जब आप पुलिस को परेशान करते हो तो पुलिस को भी गुस्सा आता है, आप पर दो चार्ज एक्स्ट्रा लगाती है पुलिस भी। तो अब देख लो, मैं तो ये कह रहा हूं आपसे कि हमारे क्षेत्र में अगर हमें अपने बहन बेटियों की इज्जत प्यारी है, अपराधियों जो हैं, जिनके भी वारंट वगैरह अपराधी उसमें आए हुए हैं, उनको अपने समाज की इज्जत प्यारी है, ये लंबी लंबी दाढ़ियों की इज्जत प्यारी है। मुझे दुख हो रहा है हालांकि ये बात बोलने में, लेकिन क्या करूं, स्थिति ये है।
साठ साठ, सत्तर सत्तर साल के हमारे जो बुजुर्ग हैं, दादा समान हैं, पिता समान हैं, चाचा समान हैं, ताऊ समान हैं, उन लोगों की खबरें जब आती है ना अखबारों में और मीडिया पर आती है, इतनी लंबी दाढ़ी होती है उसकी, तो फला अपराधी को धरपकड़, उसमें वारंटी था, अपराधी ये तो फरार था, इतने साल से फरार चल रहा था, पुलिस ने पकड़ा उसको। फिर उसके पीछे से खबरें आती हैं कि जब पुलिस पकड़ने गई तो उसके परिवार वाले रो रहे होते हैं कि हमारे साथ अत्याचार किया, हमको पीटा, हमको मारा, महिलाओं को मारा, एक ही पुलिस महिला उसके साथ नहीं थी तब भी हमको मारा, हमारे घर पर तोड़ फोड़ की। कौन जिम्मेदार है? क्यों समाज को बदनाम करने पर लगे हुए तुम लोग भाई? क्या चाहते हो आखिर? अरे ये इसको कम से कम इस समाज को चैन से रह लेने दो ना। आपने जो भी आपसे गलती हुई है, अनजाने अनजाने में गलती हुई है, या आप वाह किसी केस में फंसाए गए हो, तो साबित तो आपको करना पड़ेगा कि हम फंसाए गए हैं। आपको ये भी फिर आपको वहाँ पर लड़ना पड़ेगा। कम से कम ये चीज़ें तो बच जाएंगी, आपके घर वाले बच जाएंगे, ये समाज तो बच जाएगा ना। क्यों इसको बदनाम करने पर तुले हुए हो? ये काम बहुत पहले कर देना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। हमारे नेता लोग, हमारे मौलवी पंडित लोग, हमारे जो युवा नेता बने घूमते हैं, ये एक भी आपको सलाह नहीं दे सकता। ये कहेंगे कि भागो भागो, क्योंकि जितनी कौम की बदनामी होगी ना, उतने ही आप इनके फैन होंगे, उतने ही आप इनके सहारा होंगे, उतनी ही आप आपके आपके मन में इनके लिए लोकप्रियता होगी। इसलिए ये कभी नहीं कह सकते कि आप लोगों को अपराधी हो गए तो आपको सरेंडर करना चाहिए, आपको इस तरह से जमानत करानी चाहिए। ये कभी सलाह नहीं दे सकते। ये तीन लोग समाज के सबसे बड़े गद्दार होंगे, कभी नहीं बोल सकते आपसे। लेकिन हम समाज के गद्दार नहीं हैं। आप, आप जो मैं आपसे जो बातें बोल रहा हूँ, ये आपको कोई नहीं बोलेगा। इतने मेवात में एक मैं अकेला नहीं हूँ, मेवात में लाखों नेताएं हैं और मैं नेता नहीं हूँ कोई, मैं तो एक समाज सेवी हूँ, मैं कोई नेता नहीं हूँ, एक नॉर्मल सा अध्यापक हूँ, एक पत्रकार हूँ छोटा सा। लेकिन मुझे नींद नहीं आती जब अपने कौम के प्रति मैं कुछ बुराइयां सुनता हूँ, देखता हूँ, अपनी कौम के प्रति महिलाओं के साथ अत्याचार देखता हूँ, मुझे नींद नहीं आती। इसलिए मुझे लगा कि कहीं ना कहीं ये चीज़ आप तक पहुंचानी चाहिए। मेरे दोस्तों, साथियों, हमको नहीं भागना है पुलिस से, हमें पुलिस को भगाना है। मैं फिर बोल रहा हूँ, पुलिस वही इंसान पुलिस है जो हम हैं। अगर हम उसके पास चल कर जाएंगे तो हमसे भागेगी। जैसे हम उसका हमारे पास हुआ तो हम भागते हैं ना उससे, ऐसा अगर हम उसके पास चल कर जाएंगे तो वो हमसे भागेगी। पुलिस हमारा समर्थन करेगी, पुलिस हमारा सहयोग करेगी कि भाई ठीक है, ये बंदा खुद चल कर आया है। लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूँ, पुलिस के पास जाइए मत आप, उसमें लूट होगी आपकी, वहां तो जाइए मत आप।
आप सीधे कोर्ट में जाइए। पुलिस, मैं बता रहा हूँ, पुलिस एक अच्छा महकमा है, अच्छी सुरक्षा करती है। प्रत्येक गरीब व्यक्ति, प्रत्येक लाचार बेबस व्यक्ति पुलिस की वजह से सिर उठाकर जीता है समाज में। वरना गरीब पिछड़े हुए लोगों को, लाचार व्यक्तियों को कौन समाज में टिकने देता है? सिर्फ पुलिस के डर से उन पर अत्याचार नहीं होते, पुलिस की वजह से वो समाज में रहते हैं, चैन की सांस लेते हैं। तो पुलिस तो एक बहुत अच्छा महकमा है, अगर लेकिन बिगाड़ा किसने इसको? हमने बिगाड़ा है, आम नागरिक ने बिगाड़ा है। और ये बात हमको समझ लेनी चाहिए। हम ये भी कहते हैं पुलिस भ्रष्ट, मैंने भी कहा थोड़ी देर पहले कि जितने मेवात के अंदर या किसी क्षेत्र में पुलिस स्टेशन और जितने उसमें चौकी, पुलिस चौकियाँ होंगी, वहाँ उतना ही ज़्यादा भ्रष्टाचार होगा। ये मैं मीडिया पर बोल रहा हूँ, छुप कर नहीं बोल रहा हूँ, स्पष्ट है ये, ये बिल्कुल फैक्ट है, ये, ये सत्य बात है। लेकिन पुलिस को भी भ्रष्ट बनाता कौन है? आम नागरिक बनाता है, हम बनाते हैं, आप बनाते हैं। आखिर क्यों हम क्यों नहीं सोचते हैं इस चीज़ को? मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि आप अपराधी जो लोग हैं, फरार हैं, वारंटी हैं, जो भी हैं आप, प्लीज अपनी माता और बहनों की इज्जत को देखो। जब पुलिस आपके घर पर रेड डालने आएगी ना, तो ना आपकी माता को देखी, ना आपकी बहनों को देखी, ना आपकी बेटियों को देखेगी वो। उनमें डंडे मारेगी वो, लात मुँह से मारेगी उनमें वो, ठीक है, आपके घर पर तोड़फोड़ करेगी वो, फिर आपको पकड़ कर ले जाएगी, फिर वहाँ मीडिया में आपकी फोटो दिखाएगी, ये देखिए इतने साल से फरार चल रहा था अपराधी, इसको किया गिरफ्तार। इन सारी बेइज्जतियों से आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। समाज की कितनी बदनामी होती है, महिलाओं की कितनी बदनामी होती है। जो हमारे दुश्मन लोग, जो विपक्ष के लोग होते हैं ना, फिर वो हंसते हैं कि ये देखो, ये, ये होना, यही होना चाहिए इनके साथ। तो अरे भाई, आप अपराधी हो, आपके साथ कितना भी अत्याचार हो, मुझे किसी प्रकार की कोई हमदर्दी नहीं है। लेकिन जब आपके परिवार के साथ अत्याचार होता है ना, तब हमें हमदर्दी है, तब हमें दुख होता है। फिर हम पुलिस से भी भिड़ते हैं, क्योंकि पुलिस, हमको लगता है कि पुलिस गलत कर रही है, लेकिन हकीकत बात यह है कि पुलिस गलत नहीं कर रही है, गलत हम कर रहे हैं। गलत अपराधी जो वांटेड हैं, फरार हैं, वो कर रहे हैं। इसलिए फिर मैं आपसे बोल रहा हूँ, प्लीज निवेदन करता हूँ, अपनी माता और बहनों की इज्जत प्यारी है, इसे दूसरों के हवाले इस तरह से मत करो। अपने घर की इज्जत प्यारी है, इसको ऐसे हवाले मत करो। कौन है वो लोग को जो हमारे घर पर आते हैं, आप उनके बारे में सोचो। वो हमारी माताओं बहनों को डंडे मार दे, मारते हैं, चांटा मार देते हैं, धक्का मार देते हैं। और ये कोई नई बात नहीं है, ये आम बात है, आप सब जानते हो इस चीज़ को, ठीक है। और फिर जब उनको पता होता है अगर ये मान लो ये परिवार कार्रवाई करेगा, कानूनन कार्रवाई करेगा, उससे पहले वो आपके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर देते हैं। एक अपराधी थे आप परिवार में, आपने पूरा परिवार अपराधी बना दिया, इसके जिम्मेदार भाई आप हो। इसलिए आपसे, आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा, वकील करना पड़ेगा, आपको वहाँ पर सरेंडर करना पड़ेगा। और आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी कीजिए। जिनके भी एफ I R नाम वगैरह हैं, जो अपराधी साबित हो चुके हैं, वारंटी हैं, और जो फरार हैं वो लोग, कुछ भी नहीं होता कोर्ट में। अरे आप अपराधी हैं तो आपको जेल भेज देगा कोर्ट, ये तो करेगा, जमानत हो जाएगी, कहाँ दिक्कत आ रही है? कम से कम आपकी बहन बेटियों की इज्जत तो बच जाएगी ना, और आप, आप पर भी मुकदमा फ्री हो जाएगा जब आप सरेंडर हो गए तो। तो भाई इन चीज़ों को सोच लो, समझ लो और मेवात को बचा लो। धन्यवाद।